हेलो बच्चों, आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है हमारे channel easy way to study में। बच्चों आज हम आपके लिए लेके आए Class 7 की गणित विषय की कार्यपत्रक नंबर सात। बच्चों जैसे कि आप सभी जानते हैं, सबसे पहले यहाँ पे हमें अपना नाम लिखना होता है और अगले फील्ड में हमें अपने अध्यापक का नाम लिखना होता है। चलिए देखते हैं अपनी Worksheet. उससे पहले बच्चों, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं और अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। साथ ही बेल आइकन बटन ज़रूर दबाएं, जिससे हमारी कोई भी नई वीडियो आते ही आपको तुरंत नोटिफिकेशन मिल जाए। चलिए देखते हैं अपनी Worksheet. आज की हमारी Worksheet का टाइटल है बच्चों, रेखाएं तथा कोण। इसमें हम रेखाओं और कोण के बारे में सीखेंगे। हमें बताया गया है अंग्रेजी वर्णमाला के अक्षर X को ध्यान से देखिए। यहाँ बच्चों हमें एक अक्षर X की तरह दो लाइनें दिखाई गई हैं। आप पाएंगे कि इस अक्षर की दोनों रेखाएं एक दूसरे को एक बिंदु पर काटती हैं। इस प्रकार की रेखाओं को प्रतिच्छेदी रेखाएं कहा जाता है। बच्चों यहाँ पे आप देखेंगे तो ये दोनों लाइंस आपस में एक दूसरे को काट रही हैं, इन्हें हम प्रतिच्छेदी रेखा कहते हैं। इसके बाद अगला, अपने कमरे के एक कोने को ध्यान से देखिए। आप पाएंगे कि दीवार और आंगन के बीच का कोण नब्बे डिग्री है। अतः यदि दो रेखाओं के मध्य कोण नब्बे डिग्री हो तो उन रेखाओं को लंबवत रेखाएं कहते हैं। यहाँ पे बच्चों लंबवत रेखा का भी उदाहरण दिखाया गया है। यहाँ पे जहाँ एंगल नब्बे डिग्री है और दो रेखाएं मिल रही हैं वहाँ पे, तो उसे लंबवत रेखाएं कहते हैं। आगे, क्या आपने कभी कॉपी की दो रेखाओं को ध्यान से देखा है? In दोनों रेखाओं के बीच की दूरी को दो अलग स्थानों पर नापिए। आप पाएंगे कि दोनों की जगह पर इन रेखाओं की मध्य की दूरी समान है। अतः यह रेखाएं एक दूसरे से कभी नहीं मिलेंगी और इस प्रकार की रेखाओं को समांतर रेखाएं कहते हैं। यहाँ बच्चों हमें उदाहरण दिखाया गया है समांतर रेखाओं का। आगे चलते हैं। इसका बच्चों हमें बताया गया है जब कोई एक रेखा किन्हीं दो रेखाओं पर गिरती है तो यह उन दोनों रेखाओं को दो अलग अलग बिंदुओं पर काटती है। इस प्रकार की गिरने वाली रेखा को तिर्यक रेखा कहते हैं। यहाँ बच्चों एक उदाहरण दिखाया गया तिर्यक रेखा का। यह रेखा बाकी दो रेखाओं को काट रही है। अब इसके बाद हमसे एक प्रश्न पूछा गया है, अपने आसपास प्रतिच्छेदी रेखाओं, समांतर रेखाओं तथा लंबवत रेखाओं को खोजिए। तो बच्चों इसका उदाहरण हमने लिखा है, हमारे आसपास की रेखाएं, प्रतिच्छेदी रेखा, खिड़की का डिजाइन। बच्चों आपने ऐसा डिजाइन खिड़कियों पे बने हुए देखा होगा जिसमें कुछ लाइनें तो ऐसे होती हैं और कुछ लाइनें ऐसी होती हैं, तो इन्हें हम कह सकते हैं प्रतिच्छेदी रेखाओं का उदाहरण। इसके बाद समांतर रेखाएं। समांतर रेखाओं में बच्चों मेज, फ्रिज, टीवी की भुजाएं। जो आगे देखते हैं लंबवत रेखाएं। लंबवत रेखाओं बच्चों दीवार के कोने। आगे चलते हैं। इसका बच्चों हमें बताया गया निम्न चित्रों में बने अंग्रेजी वर्णमाला के अक्षरों की आकृति को ध्यान से देखिए, जो कि दो समांतर रेखाओं तथा एक तिर्यक रेखा द्वारा बने हैं। यहाँ पे बच्चों आप देखेंगे तो यहाँ पे हमें F शब्द बना दिखा है, यहाँ पर Z शब्द बना दिख रहा है और यहाँ पे X शब्द बना दिख रहा है। अब हमें बताया गया कि यह कौन से कौन से एंगल हैं।
अक्षर X के द्वारा बने कोण संगत कोण कहलाते हैं तथा यह एक दूसरे के बराबर होते हैं। यह दो कोण बच्चों बराबर होते हैं और इन्हें हम संगत कोण भी कहते हैं। साथ ही अक्षर F द्वारा तिर्यक रेखा के एक ही ओर बने अंत कोणों को योग एक सौ अस्सी डिग्री होता है, यानी अंदर वाले कोण यानी ये और ये, इन दोनों का योग एक सौ अस्सी डिग्री होता है। अक्षर Z के अंदर बने कोण एकांतर अंतः कोण कहलाते हैं, यानी ये वाला कोण और ये वाला कोण, ये एकांतर अंतः कोण कहलाते हैं। तथा जब रेखाएं समांतर होती हैं तो एकांतर अंतः कोण आपस में बराबर होते हैं, यानी जब ये दो रेखाएं आपकी समांतर होंगी तो अंदर वाले कोण बराबर होंगे। अक्षर X के द्वारा बने कोण शीर्षाभिमुख कोण कहलाते हैं तथा यह एक दूसरे के बराबर होते हैं। इसमें बच्चों ये कोण और ये कोण बराबर हैं और ये कोण इस कोण के बराबर है। आगे चलते हैं। इसके बाद बच्चों हमें कुछ प्रश्न दिए गए हैं, चलिए देखते हैं इन प्रश्नों के उत्तर। पहला प्रश्न में बच्चों हमें एक आकृति दिखाई गई है। इसके बाद चार प्रश्न पूछे गए हैं। इस आकृति में हम सबसे पहले पूछा गया बच्चों संगत कोणों का युग्म, यानी संगत कोणों के जोड़े कौन से कौन से हैं। तो यहाँ पे आप देखेंगे संगत कोणों का युग्म आप लिख सकते हैं एंगल एक और पाँच, एंगल चार और आठ, एंगल दो और छः, एंगल तीन और सात। बच्चों ये संगत कोणों के युग्म हैं। इसके बाद हमसे पूछा गया है शीर्षाभिमुख कोणों का युग्म। इसमें बच्चों आप लिखेंगे चार और दो, एक और तीन, पाँच और सात और आठ और छः। ये बच्चों हमने जोड़े दिखाए हैं शीर्षाभिमुख कोणों के। इसके बाद एकांतर अंतः कोण का युग्म, ये है बच्चों एंगल दो और आठ और एंगल तीन और एंगल पाँच। इसके बाद तिर्यक रेखा की एक ही ओर बने अंतः कोणों का युग्म, यह है बच्चों एंगल दो और पाँच और एंगल तीन और आठ। इसके बाद अगला प्रश्न देखते हैं। आकृति में P parallel Q यानी ये रेखाएं समांतर रेखाएं हैं। सभी अज्ञात कोण A B C D E F को ज्ञात कीजिए। यहाँ बच्चों हमें एक कोण बताया गया जिसका माप है एक सौ पच्चीस डिग्री। हमें इसके आधार पर बाकी कोणों को ज्ञात करना है। तो यहाँ पे आप देखेंगे, आप लिख सकते हैं एक सौ पच्चीस डिग्री जमा एंगल F होता है एक सौ अस्सी डिग्री। यह प्रतिच्छेदी रेखाएं द्वारा बने हुए कोण। तो एंगल F हो गया एक सौ अस्सी डिग्री माइनस एक सौ पच्चीस डिग्री, यह बनता है पचपन डिग्री। एंगल E हो जाता है बच्चों एंगल F के बराबर, क्योंकि यह शीर्षाभिमुख कोण है, तो यह भी हो गया पचपन डिग्री। एंगल E बराबर एंगल A फिर से पचपन डिग्री, क्योंकि यह संगत कोण है। और एंगल C बराबर एंगल A equal to पचपन डिग्री, क्योंकि यह शीर्षाभिमुख कोण है। आगे देखते हैं एंगल डी, एंगल डी बच्चों एक सौ पच्चीस डिग्री हो जाएगा, क्यों? क्योंकि यह संगत कोण है। और एंगल बी बराबर एंगल डी, क्योंकि यह शीर्षाभिमुख कोण है, तो इसका भी माप हो जाएगा एक सौ पच्चीस डिग्री। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं।
अगला प्रश्न है बच्चों, यदि दो रेखाएं एक दूसरे को काटती हैं तो उनके मध्य कितने कोण बनते हैं? तो बच्चों जैसे कि आप देखेंगे, जब दो रेखाएं आपस में एक दूसरे को काटती हैं तो वह चार कोण बनाती हैं। इसलिए आप लिख सकते हैं यदि दो रेखाएं एक दूसरे को काटती हैं तो उनके मध्य चार कोण बनते हैं। बच्चों यह हमारी Worksheet का आखिरी प्रश्न था। इसी के साथ हमारी Worksheet यहाँ पर समाप्त होती है। आशा करते हैं आपको अच्छे समझ में आई होगी।
बच्चों, अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो उसे लाइक करना और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही अगर आपका कोई क्वेश्चन है तो उसे आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर पूछें, हम आपके क्वेश्चन को जल्द से जल्द आंसर करने की कोशिश करेंगे। और बच्चों, अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो ऐसी ही नई नई वीडियोस को देखते रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। साथ ही बेल आइकन बटन ज़रूर दबाएं, जिससे हमारी कोई भी नई वीडियो आते ही आपको तुरंत नोटिफिकेशन मिल जाए। Thank you.